Subu n sonu channel में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने पुरुषोत्तम मास या adhik Maas ki kahani सुनाने जा रही हूँ, जो कि बहुत फलदायी है। और आप इस कहानी को व्रत करने से भी सुनिए, व्रत नहीं कर रहे हैं तो भी अवश्य सुनिए। दिन के कोई भी समय सुनिए और रोज़ कुछ न कुछ दान अवश्य करिए अधिक मास में, और नहीं हो सके तो एक दिन तैंतीस मालपुआ का दान का विधान है, शास्त्र का कथन है। इसीलिए आप मालपुआ अवश्य ही दान करिए और इस कहानी को अवश्य ही सुनिए। तो चलिए शुरू करते हैं। एक राजा के दो रानी थे। एक को राजा बहुत प्यार करता था और एक को प्यार नहीं करता था। बड़ी रानी का नाम सुहागन था, जिसे राजा महल में रखकर बहुत प्यार करता था, और छोटी रानी का नाम दुहागन था, जिसे राजा महल के नीचे एक कमरा ही दिया था। बड़ी रानी स्वभाव की तेज थी और राजा को सिखाकर छोटी रानी को महल से निकालकर एक कमरे में ही भेज दी थी। वो हमेशा छोटी रानी के विरुद्ध भड़काती रहती थी। छोटी रानी स्वभाव की बहुत शांत थी। वो पूजा पाठ में हमेशा ध्यान रखती थी और व्रत उपवास करती रहती थी। ऐसे करते कई दिन गुजर गए। एक बार की बात है, अधिक मास का आगमन हुआ। उस साल वैशाख का अधिक मास चल रहा था। छोटी रानी बहुत खुश थी कि अधिक मास में पुरुषोत्तम भगवान की पूजा करूंगी, व्रत स्नान करूंगी, और वो पहले से ही तैयारी में लग गई। धार्मिक पौधों को जैसे बट, पीपल, तुलसी, आकड़ा आदि को सींचने के लिए वो महल से, कमरे से बाहर जाने लगी। छोटी रानी पौधों को पूजा करने जाती तो बड़ी रानी को सहन नहीं हुआ और राजा को बोली कि राज्य के सारे पेड़ पौधों को कटवा दो। राजा बोला, वैशाख का महीना है, जीव जंतु को छाया चाहिए, बाद में कटवा देंगे। पर बड़ी रानी के जीत करने पर राजा सब पेड़ पौधों को कटवा दिया। छोटी रानी को पूजा करने के लिए बहुत समस्या हो गई। वो मन ही मन पुरुषोत्तम भगवान को ध्यान करके पेड़ सींचने के लिए दूर जाने लगी। भगवान उन उसकी प्रार्थना सुने और उसको एक आंकड़े की पेड़ दूर से दिखाई दे दिया। पास में नदी की धार बहती हुई दिखाई दी और पास जाने लगी तो एक झोपड़ी भी उसको मिल गई। वो बहुत खुश हुई कि मुझे सींचने के लिए पेड़ के साथ झोपड़ी भी रहने के लिए मिल गई और यहीं रहकर सींचने लगूंगी और स्नान व्रत करूंगी। वो वहीं रहकर व्रत स्नान करने लगी। एक दिन की बात है, राजा बाहर भ्रमण के लिए निकल पड़े। जाते जाते दूर चले गए। उनको बहुत प्यास लगी और बैठने के लिए छाया भी ढूंढने लगे, पर ना कोई पानी दिखाई दिया, ना कोई पेड़ दिखाई दिया।
फिर मंत्री को आंकड़े की पेड़ दिखा और राजा को लेकर वहीं गया और दोनों वहीं विश्राम करने लगे और बहती हुई नदी से पानी लाकर पीने लगे। राजा सोचे पूरे राज्य में पेड़ कटवा दिया था, पर ये आंकड़े के पेड़ कहाँ से आई? जरूर कुछ न कुछ बात है। और झोपड़ी में कौन रहता है? उनके मन में प्रश्न आया और मंत्री को आदेश दिए कि देखो कौन है, झोपड़ी में कौन रहता है। मंत्री जाकर देखा और बताया कि महाराज, झोपड़ी में तो छोटी रानी रहती हैं। राजा तुरंत छोटी रानी को बुलाकर सब बातों का प्रश्न किया और बोला कि तुम सच सच बताओ, क्या जादू टोना किए किया है? तो छोटी रानी बोली, महाराज मैं कुछ भी जादू टोना नहीं की हूँ, मुझे तो सींचने के लिए पेड़ चाहिए था, इसीलिए मैं महल के कमरे से बाहर आकर ढूँढने लगी तो मुझे ये आंकड़े की पेड़ दिखाई दिया। मैं मन ही मन भगवान को प्रार्थना करती हुई दूर निकल गई और ये तो भगवान का ही चमत्कार है। तो राजा समझ गए कि ये इसका व्रत उपवास का ही फल है। और छोटी रानी बड़ी रानी की सारी दुर्व्यवहार की बात भी बता दी। राजा छोटी रानी को साथ में लेकर महल में जगह दिए और साथ में रखे और बड़ी रानी को महल से निकाल कर उसी कमरे में भेज दिए जहाँ छोटी रानी रहती थी। ये थी पुरुषोत्तम मास की कहानी। इस।